मुंबई के पूर्व सीपी परमबीर सिंह द्वारा पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख पर 100 करोड़ रुपए वसूली का आरोप लगाए जाने के बाद हाईकोर्ट ने सीबीआई को जांच के आदेश दिए थे। प्राथमिक जांच के बाद सीबीआई ने देशमुख और अन्य के खिलाफ आपराधिक षड्यंत्र और भ्रष्टाचार प्रतिबंधक कानून की धारा सात के तहत मामला दर्ज किया। शनिवार की सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट के दौरान सीबीआई की टीम देशमुख के घर पहुंची। लगातार दस घंटे तक सीबीआई के अधिकारियों ने घर की जांच की और देशमुख का बयान दर्ज किया।
शाम छह बजे के दौरान टीम वापस लौटी और देशमुख कोविड सेंटर का जायजा लेने काटोल रवाना हो गए। जीपीओ चौक स्थित देशमुख के निवास स्थान की तलाशी लेने के लिए दिल्ली से सीबीआई के सात अधिकारियों की टीम शुक्रवार को ही nagpur पहुंच गई थी। एक टीम ने शुक्रवार रात ही पूरे घर का बाहर से जायजा लिया। शनिवार सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट के दौरान टीम ने देशमुख के घर पर दबिश दी और अपना परिचय दिया। इसके बाद कोई भी अधिकारी बाहर नहीं आया। इस समय देशमुख, उनके बेटे सलील और परिवार के सभी सदस्य घर में ही मौजूद थे। दो महिलाएं भी टीम में शामिल होने की जानकारी मिली। तब तक शहर पुलिस को छापे की कोई जानकारी नहीं थी। बंगले पर तैनात पुलिसकर्मी द्वारा सीताबर्डी पुलिस को जानकारी दी गई। तुरंत सीताबर्डी पुलिस द्वारा देशमुख के घर पर तगड़ा बंदोबस्त व तैनात किया गया। corona संक्रमण और सुरक्षा के लिहाज से सीबीआई अधिकारियों ने पीपीई किट पहनकर घर की जांच की। तलाशी के दौरान बहुत से दस्तावेज भी टीम के हाथ लगे। सीबीआई ने अपने लैपटॉप पर जब्त की गई सामग्री का विवरण तैयार किया। अपने ही प्रिंटर से बयान और जब्त की गई सामग्री की जानकारी देते हुए देशमुख के हस्ताक्षर लिए। शाम छह बजे सीबीआई की जांच खत्म हुई। दो वाहनों में अधिकारियों की टीम वापस रवाना हो गई। मुंबई में एसपी स्तर के अधिकारी द्वारा पूरी जांच पर निगरानी की जा रही थी। जांच के संबंध में सीबीआई अधिकारी ने कोई भी टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। टीम के रवाना होने के कुछ देर बाद देशमुख अपने घर से बाहर निकले। उन्होंने मीडिया को बताया कि संबंधित केस में सीबीआई टीम जांच करने आई थी और उनकी तरफ से पूरा सहयोग किया गया। इसके बाद वे काटोल में नवनिर्मित कोविड सेंटर का जायजा लेने के लिए रवाना हो गए। कुछ ही देर बाद दोबारा सीबीआई की टीम उनके घर पहुंची। जानकारी मिलते ही आधे रास्ते से देशमुख भी वापस लौट आए। रात 10 बजे तक टीम उनके घर से निकली और देशमुख काटोल के लिए गए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ दिशा हटवार, BCN news, nagpur.